असलाम लेकुम दोस्तों मेरा नाम अशुद क्रेशी है और फिर एक नेक्स वीडियो में हम मुझूद है और एक बड़ा इंटरस्टिंग टॉपिक में आपके लिए लेकर आया हूँ और वो है फॉलो थू जैसे कि मैंने प्रिविएस वीडियो में आपको बताया था कि हम फॉलो थू जब शॉट खिलते हैं तो क्या मिस्टेक करते हैं कि वो स्टन में कनवर्ट हो जाता है और फॉलो में नहीं होता कि लड़के जब शॉट खिलते हैं वो फील करते हैं कि हमने जतनी फॉर्स लगाई है इसके उपर वो उतनी पेस में वाइड बॉल ने रियक्ट नहीं किया या उतना रिस्पॉंस नहीं दिया टेबल के ओपर जितना उन्होंने फोर्स लगाई है तो इसकी चोटी मिस्टेक्स हैं जो कि हम आज निकालने की कोशिच करेंगे मैं आपको गाईड करूँगा और आप कोशिच करेंगे उसके उपर काम करें तो आपको बहुत जादा फर्क पड़ेगा इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मुझसे वन-to-one ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो मुझसे राप्ता कर सकते हैं आप मुझे अपने मुलक में अपने शहर में अपने कलब में बुलाना चाहते हैं फॉर टीम ट्रेनिंग मैं ट्रैवल करता हूँ मुझे जरूर बताएएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना है मेरी वीडियो को भी अपने लिडियो जी जी दोस्तों हम अपना वीडियो आज का स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या वज़गवात हैं कि हमारे से जब ह सा एंगल पे वाइड बॉल रखके कोशिश करूँगा कि दूसरे एंगल से भी आपको बता हूँ अब लेट से कि मैंने अपने वाइड बॉल को फॉलो करना है और उस कुशन पर हिट होना है तो अब देखें कि होता क्या है कि हमारे लड़के एम उपर का ले रहे होते हैं ले अब फॉलो हो भी जाता है लेकिन वह फॉलो कॉंसिरथ महा रही होताया यह लेकिन अस दो का शॉलो फॉलो आपने कर रहे हैं कि जब्के आप पॉलो नहीं हुआ है तो इसे फॉलो खेल इस दो आपने नहीं हो जोपे darauf इसको खेल सकते हैं अब let's place on blue और मैं आपको proper follow through करके बताता हूँ आपने करना क्या है यहां से देखिएगा कि usual आप समझते हैं कि यहां पर hit करने से हमारा follow through हो जाएगा या हम यहां पर देख रहे होते हैं लेकिं जेब हम hit करते हैं हम हलकासा नीचे hit कर देते हैं ऐसे नहीं करना आपनी क्या करना involved ब्रीज को उचा करें ठीक है ब्रीज को उचा करके आप Hit करें अराम- Aham से मैं खेलूँगा आपको यही फील आएगी या जितने भी अच्छे प्लेयर्स या टॉप प्लेयर्स टॉप एमेचुर प्लेयर्स या प्रोफेशनल प्लेयर्स खेलते हैं वो आपने देखा है कि आप लड़के पूछते हैं कि इदिफा के सरी इनका रुक के कैसे चलता है वो कि उसके अंदर जो है वो मुव्मेंट जो है वाइड बॉल की वो स्पिन उसके अंदर जब आ रहा होता है तो वो जब हिट करते हैं उसको तो बॉल जैसे हिट करता है उसके अंदर स्पिन मुझूद होती है तो वो उसकी स्पिन को फिर जैसे वो बॉल आगे चला जाता है तो wide ball spin करना शुरू करते हैं फिर वो रुक के वो चलता है एक दफ़ा और ये shot खेलते हैं जी और फिर देखते हैं कि इसके उपर हम हमें क्या समझ आई चौक लगाएं अगें चौक को नहीं भूला आप नहीं है बड़ी important चीज है जी ये देखें वाइड पहले हलका slow हुआ है उसके बाद उसने speed पकड़ी है उसके बाद वो short में आया है तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें आपको अंदाजा हो गया होगा कि basic mistake हमारी यही होती है कि हमा जहां सोच रहे होते हैं वहां हम hitting कर रहे होते हैं और ये हमारा बहुत बड़ा flaw होता है हमारी hitting का हमारी game आगे ना बढ़ने का हम let's say कि मैंने position यहां पर बनानी थी तो मेरा white ball चले फालो हो भी गया लेकिन वो यहां रुक जाता है कहीं पर यहां से लगने के बाद यहां रुक जाएगा और मैं कहूंगा यार यहां आ जाता तो मैं आराम से green pot कर लेता अब मुझे rest से green pot करनी पड़ेगी सो यह सारी चीजें with knowledge and practice होता तो अपना यहां से अपना ख्याल रखिएगा वीडियो को close करते हैं आप मुझे personal training लेना चाहते हैं तो मेरे numbers मुझूद है स्नूकर टेबल लेना चाहते हैं मुझे राबता कर सकते हैं और अगर अपने मुलक में अपने शहर में बुलाना चाहते हैं मुझे invite करना चाहते हैं अपनी national team के लिए अपनी team के लिए तो मुझे आप message कर सकते हैं WhatsApp पे मैं always reply करता हूँ और इसमें English वीडियो भी चलती रहेंगी साथ साथ क्योंकि बहुत से international मेरे contact हैं जो चाहते हैं कि मैं English वीडियो में भी वीडियो बनाऊ तो आपका कुछ सवाल हो जरूर भेजिएगा मैं reply थोड़ा लेट करता हूँ लेकिन करता जर रखे आला हाफिज